अच्छा ये जो हमारा क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन एक तो प्रोपोर्शन से रिलेट करता है, जिसमें हम लोग लेबर टाइम और प्रोडक्शन के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। ये क्वेश्चन एक टोटली डिफरेंट है और ये हमारे C S S twenty four के पेपर के जी एस ए के लिए भी और एम पी टी में भी ये क्वेश्चन हमारा आ सकता है। क्वेश्चन कहता है if three men or six boys can do a work in twenty days अगर तीन मर्द या छह लड़के एक काम को बीस दिनों में अगर कंप्लीट करते हैं तो how long will it take six men and eight boys to complete the same amount of work तो यही काम अगर छह मर्द और आठ लड़के अगर कंप्लीट करें तो वो कितनी देर उस पर लगा देंगे? अब ये देखिए, कहीं पे आर का वर्ड आ रहा है, कहीं पे एंड का वर्ड आ रहा है। तो इसमें ना आप सबसे पहले हमें जरा थोड़ी सी इसकी वर्किंग करनी पड़ेगी, क्योंकि हम लोग डायरेक्ट इसकी इक्वेशन इस तरह नहीं बना सकते, कहीं पे आर कहीं पे एंड, उसका फिर वो कंसेप्ट फिर आपको फिर चेंज हो रहा है। हम इसको इस तरह वर्किंग कर सकते हैं, वो कहता है तीन मर्द या छह लड़के, देखें three men or six boys is equal to twenty days, ये बीस दिनों में काम को कंप्लीट करते हैं, तीन मर्द या छह लड़के। और फिर दूसरी बात करता है how long will it take six men and eight boys. यहाँ पे जो एंड है ना, एंड यहाँ पे प्लस का कंसेप्ट दे रहा है कि छह मर्द और आठ लड़के अगर काम करें तो वो उनको कितना टाइम लग जाएगा। ठीक है, अब अगर आप लोग इसकी पहली इक्वेशन वन को अगर देखो गौर से, तो इसमें अब क्या कंसेप्ट निकलता है, वो कहता है तीन मर्द या छह लड़के एक काम को बीस दिनों में कंप्लीट करते हैं, यानी कि तीन मर्द भी बीस दिनों में कंप्लीट करते हैं और इसी तरह छह लड़के भी बीस दिनों में कंप्लीट करते हैं। तो इसका मतलब क्योंकि वो भी बीस दिनों में कंप्लीट कर रहे हैं, ये भी बीस दिनों में कंप्लीट कर रहे हैं, तो इसका मतलब इनकी एफिशिएंसी आपस में फिर इक्वल हुई। तो यहाँ से अगर मैं m की वैल्यू अगर निकाल लूँ, m is equal to six b over three, तो ये m is equal to आ जाएगा टू बी, यानी एक मर्द एक्चुअल में दो बॉयज के बराबर काम करता है। ये हमें यहाँ से पता चल रहा है थ्री मैन सिक्स बॉयज के बराबर। तो यहाँ से अगर मैं m की वैल्यू अगर मैं यहाँ पे पुट कर दूं सिक्स एम में, जो दूसरी इसकी इक्वेशन है, यहाँ पे अगर मैं m की वैल्यू पुट कर दूं ना, सिक्स इंटू एम की जगह ये two b plus eight b, इससे होगा क्या कि इससे मैन की वैल्यू टोटली बीच में से खत्म हो जाएगी। हमने m की वैल्यू b के फॉर्म में हमने पुट कर दी तो m इसमें खत्म हो गए। अब ये सिर्फ आपके b के फॉर्म में क्वेश्चन बन जाएगा। ये देखिए twelve b plus eight b is equal to twenty b, यानी कि हमने ये देखा कि सिक्स मैन और एट बॉयज को अगर ओवरऑल देखा जाए तो ये ट्वेंटी बॉयज के इक्वल बनते हैं। अब अगर आप लोग क्वेश्चन को गौर से देखो तो इसमें से मैन की वैल्यू टोटली खत्म हो गई। अब हमारे पास सिर्फ बॉयज और डेज का रिलेशन बच गया। ये देखें बॉयज और डेज। अब हमारा फिर से वही क्वेश्चन बन गया जब जैसे पहले हम सॉल्व कर रहे थे। अब ये देखें, पहले बॉयज़ कितने थे? 6 boys. कितने दिनों में काम कंप्लीट करते हैं? 20 डेज में। अब वो कहता है अगर 20 boys हो जाएं तो कितने दिनों में काम कंप्लीट होगा? एक्स। देखिए हमारी फिर से वही इक्वेशन बन गई जिसमें हम एक एरो ऊपर तो दूसरा एरो नीचे आएगा। क्यों? क्योंकि डेज टाइम में आता है, बॉयज लेबर में आता है, और लेबर और टाइम का रिलेशन हमेशा इनवर्स होता है। समझ आ गई इस क्वेश्चन की कि कैसे मैंने इसको सॉल्व किया है? मैं इसको दोबारा हल्का सा इसको रिपीट कर देता हूँ। देखें, सबसे पहले उसने कहा था 3 मर्द या 6 लड़के एक काम को 20 दिनों में कंप्लीट करते हैं। मैंने इसकी एक इक्वेशन बना लीजिए, 3 men are 6 boys is equal to 20 days. अब ये दोनों 20 डेज में अगर कंप्लीट करते हैं तो इसका मतलब 3 men 6 boys के इक्वल काम करते हैं। दोनों की एफिशिएंसी आपस में मैंने इक्वल की। इसमें से मैंने एम की वैल्यू निकाली और एम की वैल्यू मैंने इस इक्वेशन यहाँ पे पुट कर दी। यहाँ पे एम की वैल्यू जब मैंने पुट की तो उसमें से मैन खत्म हो गया, सिर्फ मेरे पास बॉयज के रिलेशन बच गया। अब मैंने बॉयज और डेज का एक रिलेशन बना के मैंने इक्वेशन बना ली। आप चाहें तो यहाँ से बी की वैल्यू निकालें, B is equal to M by two. उस बी की वैल्यू बेशक आप यहाँ पे पुट कर दें। आप इसमें फिर क्या होगा, बॉयज खत्म होके आपके पास मैन और डेज का एक रिलेशन बच जाएगा। मैन और डेज का जब आप रिलेशन इसको सॉल्व करेंगे आपका आंसर तब भी यही आएगा। देखें यहाँ से एरो स्टार्ट हुआ six over twenty is equal to, यहाँ से एरो स्टार्ट हुआ, मैंने आपको ये बताया कि जहाँ से एरो स्टार्ट होगा वो वैल्यू ऊपर रखनी है x over twenty. Cross multiply करें, twenty x is equal to six into twenty और x is equal to six into twenty upon twenty, तो ये आपके पास 6 डेज इसका राइट आंसर आ गया। तो ये क्वेश्चन आपके C S S, G S A for 24 और एमपीटी दोनों के लिए आपका इंतहाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये आप लोग इसको अच्छी तरह इसको रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन प्लेंटी ऑफ टाइम जो बड़ी बड़ी अकेडमीज हैं उनके मॉक टेस्ट में भी आ चुके हैं, ठीक है जी। होप तो आपको इसकी समझ आई होगी, राइट।